हेलो दोस्तों, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों आज हमारे पास में 2022 मॉडल Nissan Magnite car है और ये एक बेस वेरिएंट गाड़ी जिसके अंदर कंपनी आपको बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड नहीं करती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस गाड़ी का एक वॉक अराउंड आप देखिए, उसके बाद में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या क्या एसेसरीज आप आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ आप देखेंगे सिल्वर कलर की हमारी गाड़ी है, 16 इंच के ट्यूबलेस टायर्स के साथ में है, काफ़ी बढ़िया इसका लुक है। निसान कंपनी की मैग्नाइट ये गाड़ी है जो कि एक बेस वेरिएंट गाड़ी है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो साढ़े छः लाख रुपए में आपको ये कंपनी प्रोवाइड करती है। निसान की बैजिंग, मैग्नाइट आपको यहाँ पर बैजिंग बैक साइड में देखने को मिलेगा। अभी इस गाड़ी के अंदर भाई इंस्टॉल किए जा रहा है बहुत सारी चीज़ें जिसकी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली, तो वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा। तो चलिए गाड़ी के इंटीरियर की बात करेंगे तो ड्यूअल टोन इंटीरियर आपको दिया है कंपनी ने ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन का। सामने में आप देखेंगे तो यहाँ पर कंपनी ने आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं दिया है, तो आफ्टर मार्केट हम लोग इसमें डालने वाले हैं full touch nine inch Android system, JBL के स्पीकर्स और सेंटर लॉकिंग। तो यहाँ पर समय पहले हम लोग बात करेंगे एंड्रॉयड सिस्टम की, तो ये नौ इंच का फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम आपको मिल जाता है। यहाँ आप देखेंगे तो स्मार्ट एंड्रॉयड कार सिस्टम ये है जो कि नाइन इंच का है, two plus sixteen G B variant है और कैप्टिव टच के साथ में आपको मिलता है। Android ten base operating system है और मोटर जॉय कंपनी का ये प्रोडक्ट है। तो यहाँ पर अभी हम लोग इंस्टॉल करने वाले हमारी मैग्नाइट गाड़ी के डैशबोर्ड में, और ये आप देखेंगे तो ये नाइन इंच का डिस्प्ले है, काफ़ी बढ़िया है। और इसके अंदर दो यूएसबी कॉर्ड आपको मिल जाती हैं, जीपीएस मिल जाता है और सारी वायरिंग्स आपको मिल जाती है। तो कंपनी आपको सारी चीज़ प्रोवाइड करती है इस बॉक्स के अंदर, आपको अलग से कुछ भी चीज़ नहीं परचेस करना होता है। इसके अंदर वन ईयर का वारंटी कार्ड भी आपको प्रोवाइड करती है कंपनी, अगर कुछ खराबी आए, कुछ भी दिक्कत आए तो बिल्कुल आप क्लेम ले सकते हैं। तो ये देखिए मोटर जॉय कंपनी का वन ईयर का वारंटी कार्ड भी आपको इसके अंदर दिया जाता है। तो अभी हमारी मैग्नाइट गाड़ी के अंदर इसे इंस्टॉल करेंगे। अभी वीडियो में आखिरी तक बने रहिए, और भी चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बताऊंगा। ये देखिए मैग्नाइट का ये जो डिस्प्ले है इस तरीके से आया था, इसके अंदर कुछ भी नहीं रहता है। तो इसे निकालने के बाद में हम लोग जो नाइन इंच का फ्रेम होता है उससे इंस्टॉल करेंगे डैशबोर्ड में और फिर इस सिस्टम को इंस्टॉल करेंगे। सारी वायरिंग आपको नहीं डालनी पड़ेगी, कंपनी ने कोई वायरिंग नहीं दी है। यहाँ आप देखेंगे तो जे बी एल के यहाँ आप देखिए साढ़े तीन सौ वॉट के मैक्सिमम पावर वाले ये आपको स्पीकर्स मिल जाते हैं। पीक पावर इसका बहुत बढ़िया है, रिस्पॉन्स इसका अच्छा मिलता है। चारों ही गेटों पे इसका इंस्टॉलेशन करने वाले हैं। साथ ही साथ इस गाड़ी के अंदर कंपनी ने सेंटर लॉकिंग नहीं दी है, तो फोर डोज की centre locking kit R D company की तीन साल की वारंटी के साथ में आपको मिलती है। फ्लिप की सेंटर लॉकिंग है भाई, मतलब इसमें आपको फ्लिप की रिमोट मिलेगा और एक नॉर्मल रिमोट मिलेगा। तो इसका इंस्टॉलेशन अभी यहाँ पर हमारा चल रहा है। गन इसके अंदर आपको दी जाती है, जो गन है इसे मोटर भी कहा जाता है। ये चीज़ आपके डोर्स में लगती है और यही लॉक अनलॉक करते हैं डोर्स को। तो इसका इंस्टॉलेशन अभी यहाँ पर चल रहा है। फोर डोर्स का किट है, आर डी कंपनी का ये प्रोडक्ट है।
ये आपको सेंसर भी मिल जाते हैं जो कि डोर्स के पास में इंस्टॉल होते हैं। कभी भी कोई अदर की से अगर आपकी गाड़ी को ओपन करेगा तो ये सायरन को एक्टिवेट कर देता है। तो यहाँ देखिए ये जो आप देख रहे हैं सेंट्रल लॉकिंग का इंस्टॉलेशन हो रहा है, मतलब जो मैंने आपको गन बताई थी यहाँ पर लगा दी गई है। इसमें ये वायर्स आपको मिल जाते हैं और इसका कनेक्शन हो जाएगा और then इसके बाद में आपका ये सेंट्रल लॉकिंग वर्क करेगा। तो अभी देखिए इस गाड़ी में सेंट्रल लॉकिंग का अभी कनेक्शन चल रहा है। सारे वायर्स नए डाले जा रहे हैं सेंट्रल लॉकिंग के लिए, स्पीकर्स के लिए, एंड्रॉयड सिस्टम के लिए। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो अभी इस गाड़ी के अंदर जैसे कि मैंने आपको बताया सारी वर्किंग चल रही है, बकेट सीट कवर का इंस्टॉलेशन होगा और साथ ही साथ फ्लोर के प्रोटेक्शन के लिए इसमें लैमिनेशन भी डालने वाले हैं। तो लैमिनेशन मैं आपको बताऊं तो ये देखिए ये जो चीज़ है ये लैमिनेशन कहलाती है। जो आपकी गाड़ी का कारपेट है वो ख़राब हो जाता है धूल मिट्टी के कारण, पानी वगैरह लगने से स्मेल आने लगती है। तो उसकी सेफ्टी के लिए नई गाड़ी आपने ली है तो ये लैमिनेशन लगवा लीजिए। ये लेदर सीट होती है, आपके गाड़ी के कारपेट पर जाके इंस्टॉल हो जाता है और उसके बाद में ये वाटर प्रूफ डस्ट प्रूफ हो जाता है। इसे लगाने के बाद में आपको वैक्यूम क्लीनर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बढ़िया गीले कपड़े से आप इसे साफ़ कर सकते हैं। तो ये जो लैमिनेशन है इसके पीछे में वेलक्रो स्टिक है जो कि कारपेट पर जाके चिपक जाता है और बढ़िया इसका इंस्टॉलेशन हो जाता है। अब बात करेंगे गाड़ी के टायर्स की, तो यहाँ पर एक 16 इंच का ट्यूबलेस टायर है, काफ़ी बढ़िया है। कंपनी इस वेरिएंट के अंदर आपको अलॉय व्हील्स नहीं देती तो कोई दिक्कत नहीं, आफ्टर मार्केट इसके अंदर आप Wheel कैप्स डाल सकते हैं। One ninety five sixty R sixteen size है इसका, 16 इंच के स्टील व्हील के साथ में ट्यूबलेस टायर्स आपको मिलते हैं। ये यहाँ पर देखिए आपको ये जो Wheel कैप्स हैं आपको मिल जाते हैं डुअल टोन कलर में, काफ़ी बढ़िया अलॉय व्हील पैटर्न टाइप के। तो ये जो Wheel कैप्स है अभी हम लोग अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करने वाले। लोग देखिए कितना बढ़िया प्रीमियम क्लास के साथ में आपको ये चीज़ मिल जाती है। तो अभी मैंने आपको जो बताया ना, ये सारा का सारा काम अभी इस गाड़ी के ऊपर हो रहा है क्योंकि ये बेस वेरिएंट है। ये सारी की सारी एसेसरीज डलने के बाद में ये टॉप वेरिएंट में कन्वर्ट हो जाएगी। तो आप वीडियो में आखिर तक बने रहिए, जैसे जैसे इसके अंदर वर्क होगा वन बाय वन आपको सारी चीज़ों का मैं आपको रिव्यू दूंगा। तो सबसे पहले हम लोग सेंटर लॉकिंग की बात करेंगे। तो ये मेरे हाथ में फ्लिप की वाला रिमोट है जो कि आरडी कंपनी का मैंने आपको बताया था। ये हमारी फ्लिप की ये बन चुकी है और इससे आप गाड़ी को चालू भी कर सकते हैं। और ये बढ़िया सा क्लासिक रिमोट है जो कि टॉप वेरिएंट गाड़ी है उसमें आपको मिलता है। लेकिन लॉक अनलॉक करने पे सायरन से आवाज़ भी आ रही है और आपका ये प्रॉपरली वर्क भी कर रहा है। तो आपने भी अगर मैग्नाइट गाड़ी ली है, कोई भी गाड़ी है और उसमें आप इस तरीके का रिमोट चाहते हैं तो आपको फ्लिप की सेंटर लॉकिंग किट डालना होगा। एक रिमोट नॉर्मल होता है और एक रिमोट इस तरीके से आपको मिल जाता है। चलिए मैं लॉक अनलॉक करके बताऊं तो देखिए यहाँ पर मैं अगर इसको लॉक करूँ तो ये लॉक हो गया और यहाँ पर अनलॉक करूँ तो ये हमारा अनलॉक हो गया। प्रॉपरली वर्क कर रहा है हमारा आरडी कंपनी का सेंट्रल लॉकिंग किट। अब हम बात करेंगे इस गाड़ी के टच स्क्रीन सिस्टम की। तो यहाँ पर देखिए हमारे एक्सपर्ट यहाँ पर प्रॉपरली टच स्क्रीन जो है यहाँ पर इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। नाइन इंच का डिस्प्ले है, नाइन इंच के फ्रेम के अंदर लगाया जाएगा और यहाँ देखिए सारे वायर्स जो इसके अंदर डाल दिए गए। कपलर टू कपलर फिटमेंट है और ये हमारा नौ इंच का डिस्प्ले है। डिस्प्ले के इस कॉर्नर्स में जो दिख रहे हैं उसे फ्रेम कहा जाता है। तो ये फ्रेम भी आपको रिक्वायरमेंट होती है। फ्रेम के अंदर नाइन इंच का डिस्प्ले लगता है, उसके बाद में ये वर्क करता है। तो यहाँ आप देख पाएंगे इसका इंस्टॉलेशन। चलिए इंस्टॉलेशन होने के बाद में इसका मैं वर्किंग बताऊंगा आपको।
तो यहाँ देखिए हमारा जो टच स्क्रीन है चालू हो गया है, साइड में सारी कैप्टिव बटन्स मिल जाती है कैप्टिव टच के साथ में। फेसबुक और सारी चीज़ें इसके अंदर पहले से प्रीलोडेड है तो आपको ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन चलाते हैं सेम एज इट उसी तरीके से इसको भी आप कर सकते हैं इस्तेमाल। यहाँ पर एफएम रेडियो का आपको सपोर्ट मिल जाता है, यूट्यूब का ऑप्शन मिल जाता है और साथ ही साथ हम बात करें तो इसमें आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी ले सकते हैं। इस एंड्रॉयड सिस्टम को आपको यदि इंटरनेट कनेक्टिविटी देनी है तो आप अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करके वाईफाई के थ्रू इंटरनेट कनेक्टिविटी इसमें देख सकते हैं। इक्वलाइजर्स का काफ़ी बढ़िया है, साउंड आउटपुट इस सिस्टम से अच्छा मिल जाता है। साथ ही साथ हम बात करेंगे तो यहाँ पर म्यूज़िक प्लेयर भी प्रीलोडेड है और ये कार सेटिंग्स और एंड्रॉयड सेटिंग्स भी इसके अंदर आपको मिल जाती है। एफएम रेडियो आप यहाँ पर देख पाएंगे। तो भाई आपने मैग्नाइट गाड़ी खरीदी, एक बड़ी सा टच स्क्रीन आपको चाहिए तो इस तरीके का टच स्क्रीन आप अपनी गाड़ी के लिए बिल्कुल प्रेफर कर सकते हैं। गाड़ी के बैक साइड में reverse parking camera, LED HD night vision डाला गया है तो उसका व्यू भी आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इसको देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर ये ग्रिड लाइन के साथ में काफ़ी बढ़िया आपको रिस्पॉन्स मिल जाता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा नाइट व्यू है इसका काफ़ी खूबसूरत आपको मिलेगा फुल एचडी क्वालिटी के साथ में। तो ये हमारे गाड़ी का टच स्क्रीन था जो कि मैंने आपको बताया। अब हम लोग बात करेंगे गाड़ी के जो कारपेट है, मैंने आपको बताया लेमिनेशन। तो ये देखिए लेमिनेशन यहाँ पर पूरा लगा दिया गया है। आपका जो मेन कारपेट था कंपनी का उसके ऊपर ये लगाया गया प्रॉपर फिनिशिंग के साथ में। सारे कॉर्नर्स को फाइबर पार्ट के अंदर सील कर दिया गया है ताकि डस्टिंग की प्रॉब्लम इसमें आपको देखने को ना मिले। तो हमारे जो एक्सपर्ट है वो यहाँ पर इसे इंस्टॉल कर रहे हैं। इसके अलावा यहाँ देखेंगे तो ये देखिए प्रॉपर फिनिशिंग के साथ में आपको मिलता है। क्वालिटी इसकी एकदम प्रीमियम है, बढ़िया गीले कपड़े से इसे आप साफ़ कर सकते हैं जब भी धूल मिट्टी लगे। इसके ऊपर आप चाहे तो अलग से मैटिंग डलवा सकते हैं या सेवन डी फ्लोर मैट्स भी आते हैं गाड़ी के लिए, वो भी आप डलवा सकते हैं। हैंड ब्रेक यहाँ पर है, हैंड ब्रेक के लिए हमारे पास में बढ़िया वुडन आर्मरेस्ट है इस गाड़ी का प्रॉपर फिटमेंट के साथ में, तो उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा गाड़ी के इंटीरियर से मैचिंग या डुअल टोन कलर के बकेट सीट कवर्स यहाँ पर इंस्टॉल किए गए, फुल्ली लेदर के हैं जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो भाई आपने देखा कि किस तरीके से आप मार्केट से एसेसरीज डलवा के आपकी बेस वेरिएंट मैग्नाइट गाड़ी को एकदम टॉप वेरिएंट में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिसमें मैंने आपको बताया कि सेंट्रल लॉकिंग फ्लिपकी वाला डलवा सकते हैं, Android system, speakers, lamination, bucket seat covers, wheel caps और सारी चीज़ें। तो आपको इस गाड़ी से रिलेटेड यदि कोई भी सामान चाहिए आपके एरिया में अवेलेबल नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको होम डिलीवर करवा देंगे। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा भाई मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।